साम की समझ से परे ये ब्रह्मांड अद्भुत्यमतकारों से बरा है, जहां आत्मा अमर है और शरीर जन्म लेके मृत्यू पाता है, जिसने भी इस धर्ती पे जन्म लिया, उसी अपने कर्मों का हिसाब इसी संसार में पूरा करना पड़ता है। बंगार राजू की आत्मा धर्ती पर आकर अपने अधूरे छोड़े गए कामों को पूरा करने के बाद, आज फिर यम लोग जाने वाली है। और बताओ, हमारे यम बॉस कैसे है? तुमोंने कैसे जानते हो? अरे अपने जीनी हैं, यहाँ पहला चकर थोड़ी है, पहले भी आ चुका हूँ मैं। दो दो बार, वो कैसे? अरे लंबी कहानी है भई। अरे यह कहा ले आए, नर्ग जैसा तो नहीं दिख रहा? यह स्वर्ग लोग है, यम राज के ओर्डर्स है कि तुम्हें नर्ग लोग से स्वर्ग लोग में शिफ्ट किया जाए, मतलब दर्शन होंगे, सही कहा ना? सही कहा. फिर तो जीवन सफल हो गया, चलो जी सब quick, spec, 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 spec, झाल झाल कर दो कर वां? हुआ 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 थाण हुआ युआ आप गुआ जर्ष lihat हुआ व हुआ हाइ सहता जाँ जो हो जो हो हो जो हो आज विश्णु जी कुछ विचलित दिख रहे थे काली शक्तियों के कारण उन्हें रोकना ही होगा हमें शिवजी उन्हें दंद स्वरूप अपने तीसरे नेत्र से भस्म कर देंगे स्वामी कुछ अशुब होने वाला है क्या अशुब होने वाला है एक समस्या ने जन्म लिया है इस समस्या का कोई समाधान है समाधान ने भी जन्म ले लिया है क्या समस्या और समाधान में कोई रिष्टा होगा क्यों नहीं जन्म और मृत्यू उत्पत्ति और विनाश ये सब विष्णुजी की लीला है ये बंगार राजु का बेटा रामू है और ये उनकी पत्नी सत्य भावा सम बहुत खुश थे पर तब ही ये खुशी दुख में बदल गई रामू की पत्नी सीता का देहान धो गया उस मासोम बच्चे को रामू और उसकी मा सत्य भावा ने नाम दिया उसी दोरान उसके पड़ोसी रमेश के घर में एक बेटी ने जन्म लिया जिसका नाम रखा नाग लक्ष्मी बहुत शुबनक्षत्र में जन्म लिया है दोनों ने आगर इन दोनों का विवा हुआ तो साक्षाष शेव और पारवती जितना पवित्र और सुखी रिष्टा होगा इन दोनों का यह बात है हाँ बिलकुल रमीश बंगा राजो और नाग लक्ष्मी की चोड़ी शिव पारवती की जोड़ी होगी दोनों की शादी करवा दे अरे अभी अभी तो नाम करन संसकार हुआ है रुग जौपंडेत विवा की सला तो देदी पर विपत्ती के बारे में नहीं बताया उनमें साप और नेवले जैसी शत्रता होगी उन्हें अगाह करो कुंडली में ऐसा नहीं है सुआमी कुंडली मनुष्य बनाता है और भाग की विधाता लिखता है अंगारों पर चलना होगा उन्हें सुनो मा रामू अब मेरा मन नहीं लगता है यापर बस अपने काम में विजी रहूँ यही अच्छा है मेरे लिए सोच रहू हूँ यूएस चला जाओ वही चौप करना मेरे लिए सही होगा जब भी वक्त मिला करेगा आजाया करूँगा समझ सकती हूँ तुम का हो तो तुमारी दूसरी शादी करवा देती हूँ बिटा सीता की यादों के साहरे ही जी लोगा मा रही इस बच्चे को पालने की बात तो आप है ना, दुबारा इस टॉपिक को मत निका लिएगा सत्य भामा ने माँ और बाप दोनों का फर्स निभाया बड़े भारी मन से उसे स्कूल में दाखिला दिलवाया इतने अच्छे दिन पर ही है आसूँ ननी सी जान पर स्कूल की बढ़ाई का इतना बोज बढ़ाई बोज लगती है वो देखो फुदक फुदक कर मेरी बेटी कैसे जा रही है वो लड़की है, हालात से समझाता कर लेगी आओ बेटा, वह लड़कों के बीच बेटा ये हार मुझे देदो जाओ जाकर बेट जाओ बेटा, जाओ हाई हाई अरे वाह, पूरा अपने दादा जी पे गया है मतलब अरे आदी, बंगार राजु ने इसी स्कूल में इडमिशन लिया है उसके उंकल, उसका खयार रखना बेटा ठीक है बंगार राजु का जर्म दिन बंगार राजु और नागलक्ष्मी की दोस्ती शुरू होने से पहले ही बच्चों कल क्लास मोरीटर का सिलक्षन है जो बनना चाहे अपना नाम लिखवा दे ये सुनकर चोटी सी नागलक्ष्मी को एक धमाकेदार आइडिया सूझा ये सब क्या है नागलक्ष्मी? तूद, मक्षन, बदाम, पिस्ताक, किश्मिष, भलो और सबजिया भी है मास्टर जी आज क्लास मोरीटर का फाइनल सिलक्षन है ना? हाँ बेटर ठीक है मास्टर जी तो इस साल की क्लास मोरीटर सबसे होनहार स्टूडन्ट हमारे सरपंच की बेटी नागलक्ष्मी चुनी जाती है नागलक्ष्मी क्लास लीडर थैंक्यू मास्टर जी थैंक्यू, थैंक्यू ए बंगार राजू, लड़कियों के बीच के बेटे हो तुम, वहाँ बेठो मुझे बताने वाली तू कोन है? मैं क्लास की मरीडर हूँ बंगार राजू और नागलक्ष्मी रोज लड़ाई करते उन दोनों को रवेश और सत्यवामा भी शांत नहीं कर पाते थे हम इनके शादी करवाना चाहते हैं, ऐसे तो पहले दिन ही तलाक हो जाएगा यह तो प्रैक्टिस चल रही है सत्यवामा ने वो देख लिया जो उसे नहीं देखना चाहिए था बंगार राजू आउट हो गया, हार गया अरे छोड़ो मुझे मेरे गले का हार जो आ गई सत्या, तुम और यहां इतनी जल्दी राम नाम सत्य हो गया मेरी मौत से दुखी हो या मेरे यहां आने से क्या चल रहा है यह इतनी सारी लड़कियों के साथ गुल्छर्रे उड़ा रहे हो गलत समझ रही है माते, यह कबड़ी खेल रहे हैं स्वर्ग में सभी की दभी इच्छाय पूरी होती है, इनकी यह है नारा जी अपना मुखमंडल बंद रखिए तो यह है तुम्हारी इच्छाय पस किया बेटा तु हाँ, तुम्हें साडियां बहुत पसंद है ना वहाँ नीचे दुकान पर जाकर खरीदनी पड़ती थी तुमको यहां सोचने पर ही मिल जाती है बेल्कुल सही बात को गुमाओ मत, यह सब कौन है अरे यह तो रमवा उरोशी मेन का है ना हाँ, अरे इनसे मिलो सत्यमा, मेरी इकलोती धरम की पत्मी हाँ, ओ, नमस्ते लीदी, हमारे स्वर्गलोप में आपका स्वागत है कल तक यह प्रेम के सागर में गोते लगा रही थी अब यह बैट कर निहारेंगी सुबा हो या शाम, दिन हो या रात, यह बस आपकी सुन्दरता के रांग गाते रहते हैं दीदी और एक बार दीदी कहा तो तो तेरी जबान खीच लूगी अरे सुनिये जी यहां इनके साथ मिलकर मुझ पर ही हस रहे हो, मुझे भूल गए ना मौज मस्टी का असली मज़ा तो तुमारे साथ है मेरी जारे मतलब हरी बरी थोड़ी खिली खिली मेरे जीवन की हरया दी है मेरी जारे मत, नाम सुनते ही शर्मा जाती है शर्मा तो नहीं रही बलके गुस्से में टमाटर जैसे लालम लाल हो रही है अच्छा ऐसा है क्या गुस्सा फुर किये देते हैं अरे गाल तो शर्म से लाले गुस्से से नहीं गौर से देखो इश्क और मुख चिपाय नहीं चुपते जुबान से ना सही लेकिन नशीली आंके सब ब्यान कर रही है प्यार चलक रहा है ये हया ये तबस्वम किसी की भी जान लेने के लिए बहुत है मैं न जाने मन अरे इस गुलदशी हुसन के आगे तो इंदर लोग की सारी अपसराएं भी पानी बरती है तुम भी ना एक नुमबर के फरे भी हो मुझे किस तरह से मनाना ये अच्छी तरह से जानते हो अब ये बताओ नीचे सब के क्या हाल है अपना बेटा रामो उसे एक बेटा हुआ है अपने जोकर ने बेटा बैदा गिया जरूर वो भी जोकर ही होगा काश होता वो तो आप पर ही गया है अब इस अपने रंग दिखना शरू कर दिया है उसने उसकी हरकते देखकर ही यहां पहुची हूँ शेर का फोता शेर ही होगा मेरे मुझों की आन रख ली उसे देख रहा है मुझे काए वो यह भी आपकी दबी इच्छा होगी आपके नक्षे कदम पर चल रहा है अरे तो उसमें बुराई क्या है प्रभू उसे सुधार ना होगा पहले उसे देख दो लूँ चलो चलो वो रहा देखा बिल्कुल मुझ पर गया है करे मेरा कर नहीं है कुछ देख पहले कि मैं यहां पहुचे हूँ इतनी जादी बड़ा कैसे हो गया यहां का एक मिनिट वहां का एक साल है अब मुझे मेरे पोते को देखने दो और बंगा राजू बंगा राजू फूलों की सजावट कैसी लगी पहला कॉंट्राक्ट है सही है यार चल सारे फूलों को सोने के भाव में बेचा है इसने आउट बड़ी क्या हुआ मुझे देखा हुआ क्या हुआ तुम ठीक तो हो ना मोचा गए अब इतनी सुन्दर हो तो नजर तो लगेगी ना दादी से कहकर काला ठीक हा लगवा लो कह दूँगी वैसे ये काम मैं भी कर सकता हूँ कैसे? क्यूँ बंगार राजू गाउं के सारी लड़कियों को ऐसे ही फसाते हो अरे इसे फसाना नहीं क्या थे? तो फिर? अगर लड़की ना चाहे तो लड़का उसे फसा ही नहीं सकता लड़का पसंद आ गया तो वो पटा लेगी फसाना तो बहुत जूटी सोच है पटाना अलग बात है अब तुम्हें देखो न ओ स्माट चलो एक शर्त लगाते हैं मैं रसी कीचूँगी तो मटका फोड़ना अगर तो मटका फोड़ पाए तो पट जाओंगे अगर पटना चाहती हो तो फिर चलो लड़कियों की गेम डेंजरस होती है मरवाएंगी पूजा की तैयारी करते हैं चलो आजा आजा रुप क्यों गए नहीं फोड़ सकते मैं नहीं फोड़ूँगा मटका वो फोड़ेगी देखते हैं अच्छा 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 पूरा किशन का नहीं निगला जरूर मेरा नाम रोशन गल डियर पेरेंट्स आज ये मीटिंग हमारी लड़कियों के सिलसिले में है हम सबका एक ही दुश्मन है बंगार आज जब वो छुटियों में गाव आता है मेरे प्राण सोख जाते हैं अब वो हमेशा के लिए राट आया है बेटी को घर पर बंद करके रखना होगा या हमें गाव छोड़ना होगा हमें हमारी बच्चियों पर नजर रखनी पड़ती है अरे शादी में जाएं या मार्केट में जाएं या मंदर में जाएं या स्कूल में जाएं यही फिकर लगी रहती है कि मदु मख्या कहीं शेद के पास तो नहीं चली गई करने से कोई फाइदा नहीं चलकर बंगार राजू के मामा से शिकायद करते हैं हाँ है उदर देखो लाड़ साब लड़किया गुमागर घर आ रहे हैं वावा तुम्हें देखकर सिर्फ अक्र से उंचा हो रहा है ऐसा क्या हुआ गाउं की सारी लड़कियों के माबाब पूरे शेहर में माइक लेकर तुम्हारी जाजेकार कर रहे हैं बस क्या मामा इतनी छोटी बात पर खुश हो गया है मैं खुश देखा हूँ तुम से नहीं होगा बंगा राजू मजनु बनके लेलाओं को घुमाने में बहुत मजा आता है तुम्हें देखके उनके माबब का हाटबिट बढ़ जाता है सच में तो इनने डॉक्टर के पास लेजाओ तुम्हारी शादी की उम्रे हो गई है मेरी बेहन की बेटी से नहीं मारी बिलकु छोड़ो चलो आओ खाने का वक्त हो गया है तो अंदर जा में तिर लेका लेकर आती हूं ऐसा खाना बनाया है कि अपने उगलिया चाट ते रह जाए हो खाना है कि चपन भुका मरशाद मतलब राशन महेंगा हो गया है ना बुझे पागल कुत्ते ने काठा है आज इसे खि इतनी बड़ी प्रॉपर्टी का इकलाता वारिस जो है जब हमारी पसंद की लड़की से शादी करेगा वो अपनी बीवी की मुठी में रहेगा और सारी प्रॉपर्टी हमारी मुठी में अपने पोते के लिए बहुत बुरा लग रहा है मुझे उसके लिए एक अच्छी लड़की ढूंडेंगे माना तुमारी आखों का तारा है लेकिन तुमारा ये काना जो है ना गाउं की हर गोपी को घुमारा है उसकी शादी नहीं हुई तो जान लेड़ोंगी अच्छी बात नहीं है मुझ जैसे रोमियो को तुम जैसी जूलियट मिल गई तो उसे भी मिल जाएगी मसका मत मारो मुझे मुझे की बात करो अरे तुमने तो मुझे काबू में कर लिया लेकिन इस बे लगाम घोड़े के लिए लगाम कहां से मिलेगी मिल गई है अपने पुराने पड़ोसी की बेटी कौं से पड़ोसी वो रमे श्याद है वो अभी गाउं के सर्पंज है उनकी बेटी नागलक्ष मी आ रहा हुआ है रीपसाय प्रॉपाईलfik हाहस शतर पांग तुपब करेंगे घुठी क्छाव क्या प्लाइआ केसे अउस घाव के सर्पंच मेरे दादा जी रह चुके हैं मेरे पिता जी रह चुके है और अब सर्पंच मैं हूं ह new ही स्बार चुनाव होने वाला है जिसमें श्बादने बनेगी हम और कौन बनेगा मुझसे जदा पढ़ी लिखी लड़की और का मिलेगी इतना तेज दिमाग है क्या किसी के पास बिल्कुल ने आपने एक जीनियस को जनम दिया है पापा सारे दुनिया यह कहती है इसका देने का है इन लोगों ने इनका मत मानो ए क्या गलास अलग सिखाया कि आप तो पापा वैसे बागाराजी की बात में दन तो है कि मेरा मतलब यह चल चल निगल यहां से डाइग्राम भेजे के साथ सरपंज बनेगी है तुमसे कहीं साथ एक्सपोज है मुझे और यहां पर यहां कि अकिले में जाके करना इस चीजिकाओं के समने एक्सपोज कर आपी ने बतान पड़को एक्सपोजाल काला कांडिकार अंत्रयं बगईयकाम है जुगंधिं पुष्किवर्द्धनम पुर्वारुका विभवंधनान मृत्योर्म क्या हुआ अधी नादलक्षियों और बंगाराजु फिर से लड़ पड़े जल्दी से पंचायकों किस पर बड़ी आई फिर गाईबेस के गूगल पे चराएगी इस बार लेड़ी इस रेजवेशन है लड़के तरहां लड़क्षमी इसे चैलेंज मत कर किसी और लड़की से चुनाव लड़ा देगा ये अच्छा इसे समझाना क्या बोली यही क्या दरेगा बूल बूल रही हूँ मेरीबात जंग हर फांत साल में एलक्षोन होते हैं एलेक्ष्ण में कई लोग खड़े होते हैं कभी-कभी लड़ाई भी हो जाती हैं पर उसका क्या फायदा है यहां लक्षमी तो अपनी ही है ज़ल जल अगर कभी कोई समस्य आती भी है तो आंकल हेल्प कर देंगे हैं सही क कुट्ते बिल्ली जैसे जगड़ते रहते हैं दोनों जानी दुश्मन एक दूसरे के ये शादी होने से रही चलो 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 एसा क्यों कह रहे हूं अरे चलो इस रिस्चे को भूल जाओ इसमें वक्त लगेगा साब हम रेत में ये पत्थर मेले माइनिंग ओफिसर को बिला इसे चेक करवारा है सर जैसा अप लोग सोच रहे हैं ये कोई मामूली पत्थर नहीं है ये बेश कीम्ती नगीने है इसी वक्त आर्के लॉजिकल डिवार्ट्मेंट को इंफर्म करना होगा उन्हें फोन करता होगा हलो सर अनभिलीवेबल सर हाँ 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 झाल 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 पूजा पाट कर रहा है नया ट्राक्टर करीदा है उसी की पूजा कर रहा है अच्छा है क्यों बाई लोन भगवान ने दी है क्या तू नहीं सुध रहेगा अज मंदिर में कैसे आया भगवान पर विश्वास करने लग गया क्या मजाग कर रहे गया पत्ते खलने जा रहा था गेम में हमेशे एक जोकर की जरूरत पढ़ती है न तो राम बाबु को लेने आ गया पता था यहीं मिलेगा अब मैं किसी और को दूर करना नहीं चाहता है इस लाइफ में इसके सामने सर जुकाने का दूर दूर तक कोई चांस नहीं समझ गया ये सदाशिव शंबु शंकरा अप है तोना ये तेरा शंकरा नित्य कर रहानंदी खोके धुन में तेरी दास ये तेरा शंकरा वाँ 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 स्वामी जी क्या फाडू वोइस है आपकी रिकार्ड करके इंटरनेट पे डाल दोगे ना पता है एक दिन में वाइरल हो जाएगी क्या कहता है सही कह रहूं नो कि यह रमेशन कल इतने उदास क्यों लग लगए आज है क्या अंगल सब ठीक है ना हाँ सब इस भी रखकर मैंने उधार लिया जिससे चुका नहीं पाये तो जमीन हड़प ली रवेश जी मेरी और से सुलह करवाने गए तो उनका भी अपमान किया उस गुड्डे ने कहा कि जमीन चाहिए तो भीश दो या किसी मर्द को दो-दो हाथ करने के लिए भेशो रवेश अं आफ कर भाई इनकी ट्रू कॉपी है दू वहाँ प्रबलम मैं सुलजाओंगा और क्रेडिट तेरा भगवान ले जाएगा नया ट्रेक्टर लिया है ना पूजा कंटिन्यू कर उनके लिए मैं काफी हाँ यही रुकिया अंता है यह पहां जा रहा है तू चलती खेलता भी नहीं है मेरे भी पत्ते बाट हमारा गेम चालू है तो कौन है अरे तीन पत्ती का दिवान हो या तुम लोग यह बच्चों की तरह रमी खेल रहे हो बड़ी मुश्कुल से जोकर मिला है शाहिद इस बर में गेम जिच जाओ तेरी शकल जोकर जैसी है तो ज दर्शान पत्ते नहीं दिखानेगा है इस खेल का पाद्शाओ मैं है है यह सब क्या चल रहा है पता नहीं भाई यह खेलने के जित कर रहा है कोई ताश का दिवाना है ताश खेलने के वास्ते इतना मारा मारी हाँ तो यह चक्कर है ओफर याद आया या तो उसकी बेटी दिरा के तुझसे बात करें या कोई मर्द आके तुझे सबक सिखा यही ओफर था ना तो ले मैं आ गया है थोड़ दो साले को यास निगलना होगा वन हमें फटके पड़गे चलो यह साला तो मायर फिलाड़ी निकला बाही लोग सॉरी बोल क्या रहे ताओ में तो तुने कॉलर पकड़ा था माफिय अब हाद पकड़ के मांगेगा क्या चल पैर पकड़ चलो जो हुआ सो हुआ आप घर चलो अपनी अथक मेहनत और निरंतर प्रयासों से हमारी नागलच में आज सरपंच बन गई है अब टेरिंग डैशिंग डाइनमिक सरपंच नागलक्ष मी बंगा राजू ये कुछ जादा नहीं महाज्यादा ऐसे खिलाएं इस यूग की महान नेता हमारी नागलक्ष मीजी आप सेज पर आई और दोशब्द के तालियां तालियां नागलक्ष मीजी आपके श्वागत अब तू यहां क्या कर रहा है फ्रंट सीप कर बैड़कर तालियां बजाकर तमाशा देख रहा है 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 कि अब अब बढ़ी हस्ते बन चुकी हूं पर मुझे बिल्कुल घमर नहीं है ये ड्रेस देख रहे हो फूरपाट सा खरीदा ना मैं सबसे पहले स्टूडेंट हूं अच्छा आपकी सरपंच तो हूँ ही पर स्टूडेंट भी हूँ यह याद दिलाती रहोंगी इस ट्रेस से वाँ यह ही मेरी सिंपलिसिटी विंपलिसिटी कुछ नहीं पबलिसिटी है सही पकड़े हो हैटमास्टर जी अब आपकी बाद मतलब यह भी पकाएगा लक्षमी अच्मि और आप लक्षमी नहीं महालक्षमी हैं हमारी सरपंच इंसान नहीं एक देवी है बाप रहे बाप रहे ट्वास्टर जी चांचाइकली को ज्यादा नहीं हो रही है यह यह मैंने नहीं उसने लिखा इसके लिए उसने मुझे दूद मक्षन काजू किसमिस पिस्ते के पैकेट दिये हैं इस गाओं का ओभरता सितारा है हमारी प्यारी नाग लक्षमिए मेरी मासूम बेटी पदमा दो मिनें से लापता है कोई ढून के लाओ उसे और यहीं कही होगी शांत रहे अर्य यह बंकार राज जो भी सीट पर दहीं है हैतं बर्माद हो गया अकडबकड बंबेव पूरे स्वा अर्य चोर्निकल के बागा चोर्निकल वहां कोई हाथ दूज तो भी वह बहुत बड़ी गलती किया उसने उसकी दाधी ने संसकारी नी ती वह से हेंग तोंगोर्ट चेट दंगोड़ चेट अपी रही सत्तल सून ंप 사ल हूं अब मसा आएगा बहुत बार के जुका हुआ है यह खेल वालो चीज तो नरू ना मानोड़ो दोर की पोते पारू पोतिन निपंगारो तोरकड़े गांवाले पास आ रहे हैं नहीं पकड़ा जाएगा कि चुर को पकड़ो चुर को मेरे पापड़े अब तो यह जरूर पकड़ा जाएगा नहीं पकड़ा जाएगा मेरी चुल बल्गी मेरे पापा सारे गांवालों को लेकर आरे हैं दो चीक, चुम पैंच थो कईयों को मैंने भी तो चुपाया है मतलब चुपाते देखा है बस एक इक का मिल जाए बंगा राजू बस एक रानी मिल जाए बूल जा ए सुनाई नहीं देता हां क्या है सुबा राओ की बेटी तुम्हारे साथ आई थी ना कहा है वो मुझे नहीं पता ए आउकात में रहे त पूछ लेना मेरे समने मत आजमा चल निकल सरपंच की इंसल्ट वह भी मूप है कितना बेशरम है इंसल्ट की तुझे तो सबक सिखाना ही पड़ेगा चल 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 आपना काम कर चल अभी ढूड़ने कालती हुआ है कहां छुपाया है उससे मेरा पैक कुछ कहा देखना किसी ज चलो आग में थोड़ा और की जालता है ए नागलक्ष्मी मिल गई क्या वो अरे यह हमारी सरपंच मैडम है जरा नागलक्ष्मी देवी है महान है शक्तिमान नागलक्ष्मी जिन्दाबाद जिन्दाबाद ए बंगा राजू आज कई ये दिन तो अच्छी तरह याद रखना इन सब के सामने सरपंच आजे शबत लेती है शबत होगी याद रखना बंगार आजू भरे बाजार में तेरा जिलूस निकालू होगी नहीं तो पीडियों से मिल रहा है ये गौरव ये मान सम्मान ये सरपंच का उदा इससे रिजाइन कर दूगी अब और नहीं ये किसमत हर बार तो उसका साथ नहीं देगी ना एक ही इलाज है अच्छी सी लड़की देखकर उसकी शादी करना दो हमेशा के लिए इस परिशानी से शुटकारा मिल जाएगा लेकिन तुमारे पोते को अच्छी लड़की देगा कौन कोई और लड़की नहीं चाहिए उन दो कोफी टी गिया क्या कंजू से कौफी ती के लिए पूछा जिन्दा इटेख बेदा थे नहीं घ्यक्र तक नीक्या है अरे आपके लिए तो मेरी जान भी हाजिर है पर क्या है अंटी अपने दादा की टू जेरोक्स निकला है वो अबे चपड़ गंजू, मुझे इस मामले में क्यों खजी इट रहा है पास ही बैठे थे प्लीज बुरा मत मानना तेरी तो इनकी बात भी ध्यान मत दे अच्छा रमेश सुनना अपनी बेटी का हाथ मेरे पोते के हाथ में दे दे आपको पता नहीं बचपन से आज तक दोनों लड़ते आये हैं एक छट के नीचे रहे तो कुमफू, कराटे, जुडो, बॉक्सिंग हर दिन होगा फिर भी बेटी ने अपनी राय बदली, तो मुझे कोई आपती नहीं किसी दिन उसका मूड देखकर उससे ये बात जरूर छेड़ूंगा कल सुबह जल्दी उठना है, अब मुझे सोने दो आराम से सोजा रवेश, नेन में क्या बड़बड़ा रहे हो? सत्या अंटी मेरे सपने में आई सत्या सपने में आई थी? क्या बोली? बंगा राजू और नाग लक्ष्मी की शादी करा दो चुपरे, आया बड़ा शादी की बात करने वाला पानी पी और सोजा इसकी बेटी हाँ कहेगी तो ये शादी करवा देगा अभी के अभी धर्ती पर जाओ, इसकी बेटी को राजी करो शादी करा के ऊपर आजाओ पृत्वी लोग स्वर के अगल वगल में तो है सुबे जाकर दूपेर तक लोटा हूँगा अगर तुम नहीं गए ना, तो मैं अपनी जान दे दूँग बरने की धंकी, कितनी बर बरेगी मजाग कर रहा था मेरी हरे भरी इंदर देव मेरे चाचा तो है नहीं पूनम की रात का इंजार करो उसी दिन अपॉइट्मेंट मिलेगा, चलो मैं हूँ ना, आजाए यम्राग जी को मेरा प्रणा इस वक्त यहाँ आने का कष्ट क्यों उठाया? शिवरात्री के दिन शिवलिंग का अभिशेक होगा पृत्वी पर हर वर्ष शिवरात्री मनाई जाती है पर इस वर्ष कुछ अशुब होने वाला है कोई अप्शगुन ना हो इसलिए बंगा राजू की आत्मा को फिर से मृत्यू लोग भेजना होगा एक दैविक कारी के लिए हम सभी को मिलकर ये कठोर निरने लेना ही होगा आत्मा को मृत्यू लोग भेजेंगे? किसकी आग्या से? शिवकी आग्या से ओम नमस्षिभाए फिर तो भेजना ही होगा बंगा राजो इंद्र और यम्राज यहीं आ रहे हैं अरे यम बॉस बड़े दिनों बाद दिखे कहां कूं पेत्रे दिन लर्क लोग के लिए लोग के साथ बिजी थे क्या? स्वामी, इन्हीं एक बार प्रिथ्वी लोग पर जाने दीजिये न हाँ, मैंने इसे समझाया था ये कोई लुनावला खंडाला नहीं के सैटर्डे संडे घूम कर आ जाओ कोई विशेश कारी? हमारे पोते की जिंदगी का सवाल है जाने दीजे ना प्रभू ये हो ही नि सकता, इसको इतनी सी बात समझ में नहीं आ रही तुम्हारी हर चाला के समझताओं बंगा राजू अपनी पतनी की बात सुनो, पतनी की हर बात मानना तुम्हारा करतव यह है क्यों भावना की रों में बह रहे हो प्रभू? बंगार राजू निर्णय हो चुका है नीचे जाओ विवाह संपन्न करके लोटना उस लोग के कल्यान में ही इस लोग का कल्यान है दन्यवाद प्रभू हम चलो हम हद हो गई मर के भी चैनी निल्गा अच्छा हुआ जो वो मान गए अब शादी कराकर ही उपर आना आने की बा हुआ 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 ह खाना खालो और भी तुम्हारे इन जब कोईला खतम हो रहे हैं कि यह आपके पुड़ी हाना नंटा हो रहा है अरे इतनी जल्दी में कहां जा रहे हो आज का घर में टिकते ही नहीं हो अरे बंगार राजू जब से तुम्हारी दादी गुजरी है दिन रात तुम्हारी प्रॉपटी की देखबाल कर रहे हैं हिसाब लिखते लिखते आखों में चाले पड़ गए पर क्या करें करना पड़ेगा हमारा फॉर्च जो है हम मैं यह हिसाब देखकर क्या करूँगा आप लोग इसमभालो ना अरे रे ऐसा घसाब मत करो चाहे कया मत क्यों न आ जाये पर तुम्हें हिसाब देते ही रहेंगे दादी ने कसम जो दिलवाई थी किसे आपको इसको कब दिलवाई जो पर बोला कड़ रहा हिसाब तो देखना पड़ेगा मेरी कसम चाहे कुछ भी हो जाए ठीक है दो हिसाब ठीक है आजाब पचास ओकर्में नारियल के बगी चेहें हर एकर से 2,000 नारियला उते है यहां कीड़ेगे बड़े हैं इतने हैं अब आप बताओ जिंगे का ताला पचास एकर में फैला है सोचा हर जिंगे से सौ जिंगे पैदा होंगे पर ऐसा नहीं हुआ फिर उन्हें वाइगरा वाली दवाई भी खिला के देख ली और बारा ही बड़े ओ अच्छा पर केजी बीस रुपए यह मुनाफा और यह लागत अगला हिसाब है सो एकर में गन्ने की खेति का उससे जो गुड़ बनता है किलो का पांच रुपए और क्या पिछले साथ तो इससे भी आदे रेट में बेचा था अब तेरे विश्वां पचास एकर में कुछ मचली यहां पचास रुपए कुछ इनको तो फिश्की कमाई हुई दो लाख रुपए और ये खर्चा क्या ये आम हम खा सकते हैं लॉस करो होगी क्या बंगा राजु के पर्मिशन के बिना नहीं ले सकते चलो लाओ दो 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 और खर के अंदर जाके खेलो चलो भागो आब बीना दो थे तो इस साल का हिसाब क्लियर हो गया हम हम ठीक है ये पचास अजर उपे रख लो पॉकेट मनी के लिए बागी पैसों की मैं अफडी करवा देता हूं ये दोनों आम धोके खा लेना ने ने छोड़ो मैं धोके भिश्वा देता हूं ठीक चलेगा बाप रे अकाउंट सम्हालना कोई बच्चों का ये बहुत मेंनत मिरती है बहुत आश्ट कर ली हुआ हाँ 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 अपनी मुंडी जरा इधर घुमाओ इसके टून को क्या हुआ नंदी बेल सांड बन गया इधर आओ ब्रमो दाल में कुछ काला है आओ जरा हिसाब करना बागी है इसको अचाना क्या हो गया हम पचा यह जोट बोलोगे एक एक एकड में हजार नारियल होते हैं हमारे पास सौ एकड है तो हुए एक लाक एक नारियल का 10 रुपया तो कहां है 10 रुपय बताओ चलो लाओ रोकड़ा चूप क्यों खड़ा है जवाब देना सौ एक एक एकड से मिले 40 टन टन का रिट 10 रुपया उसके हुए 40 लाग है ना वो कहां फूर हो गया है लंबे लंबे कीडे मारने में अगले सवाल का जवाब तुम्हें ही देना है फिश फार्मिंग पर तुग्यान ज़ाड रहा था ना समझा रहा था हर मचली का प्राइस मुजबान ही आद है तो बड़ी मचली का कितना है व इसे घोटाले फिर कभी नहीं होने चाहिए अगर कुछ चाहिए ना तो मुझसे बोलो मैं दूंगा पैसा कितना भी बड़ा क्यों ना हो रिस्टे नातों से बड़ा नहीं होता जाओ कहा जा रहे हो यह आम चाहिए मेरी बुलिट कहा पर है पीछे बच्चा तू बच्चा तू अंदाबा पच्चा तू उंसे ही बिलावी अच्छा ना मैं क्या हूँ इस गाओ को प्रगति की रहा पर ले जाने वाली हमारी युवा नेता सरपंच नाग लक्षमी आज किसानों की समझसें सुधाएंगी मैंने किसानों वाल अड्रेस पहना है ताकि मैं भी आप मेंसे ही एक लग सकूँ ओहो, आज से पहले किसे निकम में सरपंच ने, विकास का कोई काम ही नहीं किया, लगाम दे, लगाम दे, तुझ से पहले मैं सरपंच था, उससे पहले मेरे पापा, उससे पहले मेरे पापा के पापा, तेरी पबलिसिटी हमें ले डूबेगी, तू अपनी बात कर, उन्होंने मैंने विकास किया है मैं और विकास करूगी हाँ चलने दे कितनी पढ़ाई की मैंने ताकि अनपड़ गवारों का भला कर सकते हैं वाश वाश एक दिन पार्लामेंट में जाओगी तुम शायद प्राइम मिनिस्टर बन जाओ ये देख क्या रहे हो तालिया बजाओ हमारी बीच आज एग्रिकल्चर ओफिसर बेटिनरी डॉक्टर हैं जो आपकी समस्याय सुलजाएंगे क्या बताओं सारी फसलों को कीड़े लग गए कितने भी दवाई जड़कों कमबक्त मरता ही नहीं अब क्या करूँ एक काम कीजिए मेरे रहते आप जबाब देंगे तो कैसा लगेगा बैठ जाईए मैं हो ना देखिए फसल पर कीड़े लगना हर दिन की आम बात है कीड़े फसल क्यों खाते है पेट भरने के लिए कभी मेरी तरह अपना दिमाग लगाया होता तो फोकट के दुखणे नहीं रूने पड़त चार साल बात मज़े से खेती कर लेना सेंपल हाउस अप्लाइन कीड़ों का तो पता नहीं पर हम किसान भूख से मर जाएंगे क्या प्लान है नाका लक्षमी आँखे खोल दी सबकी ये सारे किसान तुम्हारे नाम का मंदिर बनाएंगे ये ताली बजाओ नेक्स्ट आवरो मां गेद्य दोल्ल कोधिंद आनने वर्ले नने अट्टे आदी कंद को तर्थ हुँदा मी कंद कद कोड़ों साहाँ जाओ पापा बाशिन दिना तो बाकी हैं अरे मैंने कुछ गलत सला दे दी किया गाउंवालों को गलत तूने नहीं गलत तो मैंने किया है चलो सब सरपंच ओफिस पहुंचो बहुत काम बाकी है भी चलो वोड़ना यार किसी को कदर ही नहीं है वाँ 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 सूपब क्या फाडव अडवाईस दी तुमने दिल खुश कर दिया महान नागलक्षमी आज तक मैं तुम्हारा टैलेंट समझ नहीं पाया मुझे माफ कर देना प्लीज क्या बोला इस देश का तुम उज्वल भविश्य हो कसम से उस जमाने में और इस जमाने में तुम है ना यकीन हो रहा है ना हो रहा है वोडा है Way ляक्षमी तुम इस गाओं की सरपँच नहीं हो बल्कि इस राज्य की सरपँच हो देश की सरपाँच यूएस की सरपँच हो बाद करो तुम बनो की बाद करो प्लीज वादा करो मेरे लिए तुम्हारे लिए इसके बाद सच निकलेगी न देश औराजी का सरपंच वो उलू बना रहा है ज़रूर उसका कुछ प्लान है तुझे क्या पता प्रेसिडेंट ओफ इंडिया होता है जेश का सरपंच खुद जाधा इन हो रहा है है फीलिंग इंपोर्टेंट है नागी शब्दू कियों बंगराजल नागलक्षमी को सपोर्ट कर रहें अच्छी बात है उससे शादी कर लो अच्छी जोड़ी है क्या अरे मेरी पतनी की रिष्टिदार सरपंच भी है जोड़ी जमें कि तुम्हारी सच में अच्छी लगई जोड़ी जावगी अब जोड़ी जमाता हूं क्या एल पहां रश्मार प्सक्रै scripture टुम्हार व्ल्म सब्सक्राइप क्या दूनर्म कर्ों तुम।र्ण की बातं हारी इससे प्रशा है अवाँ तो सुवा बता हो तो सूप हो गया है पापा कैसे हैं आप लेकिन सामने से अर्सा हो गया ओ आपकी तरफ तो ठीक है ना अवेशा की तरफ फिट और क्या चाहिए मैं भी ठीक हूं कुछ और बात करो ना पापा एक्चुली पेशिंट्स वेट कर रहे हैं बेटा मुझे जाना ओब ओहो सॉरी सॉरी लेकिन टाइम पर खाना खाले ना पापा ठीक है ना क्या है कि अब सीता भी नहीं है ना खयाल रखने के लिए क्या खान खुछ नहीं कुछ नहीं बस अपना खयाल रखना ठीक है आज तक मैं यह सब कहता रहा हूं तुम से और आज तुम यह कह रहा है बस कहन आप सब कावम वाले अपनी जमीन खाली करके इनके हवाले कर दीजे पर क्यों करें पिछली कई पुष्टों से ये जमीन हमारी है अब ये किसी और को क्यों दे और कोई चारे नहीं है इनके पास डॉक्यूमेंट्स है तो मुझे मदद करने ही पड़ेगी इनके मदद करना मेरा फर्ज है ओ मैडम की पंचाया चल रही है जमीन असली मालिक को ही मिले यही सरपेंच का काम है मैं आपको दूसरी प्रॉपेटी दिलवा दूँगी ये भी तो सरपेंच की ड्यूटी है लेकिन इससे तो हम सड़क पे आजाएंगे सरपेंच आईबा? मैं आपे भरोसा करके आपके पास आया हूँ आपको हक मिलेगा रोट पे फैके गाएंगे उसके बाप की प्रॉपेटी एस साले अभी दिखाता हूँ अरे इतनी क्या जल्दी है मेरी एंट्री बागी है अटो अटो क्यों रहे मैडम किसी और की जमीन किसी और को मेरे पूर्खों ने इनके पूर्खों को ये जमीन दी है इस मंदिर से लेकर उस नदी तक फैली हुई 500 एकड़ की जमीन हमारी है और इसमें से 50 एकड़ हमने इनको दी ये बास सर्पन्की को समझाईए बकवास बहुत हो गई कोई प्रूफ है वो भी दिखाऊंगा सुनो मेरी मोटर साइकल ले जाओ प्रम्मो से मिलो लॉकर के तीसरे खाने में जमीन के कागस है लेख आओ शाकल क्या देख रहे हो लेख आओ जा रहाओ थोड़ा सबर रखो आता ही होगा तुमारा सुबूत यह देखो आगए असली कागसा अब हो जाएगा दूद का दूद और पानी का पानी चोर को याद आएगी नानी लाइए अंकल वेरी गुड पड़ी लिखी तो होई तुम खुद पढ़ सकती हो फिर भी समझ में नाय तो आप अकील से पढ़़ा लो बंगा राजुन हमें बचा लिया वरना यह तो हमें बेघर कर देती हां किसे सर्पंद पना ऐसे पागल कहीं की मुझे पागल बुला I will kill you औकात मेरे सब रुक जाओ उल्टा चोर कोतवाल को डाटे खुद की गलती क्यों नहीं मानती किसी की शकल देखके उसके कपड़े देखके गलत का साथ दोगी तो पबलिक तुम्हें रोट पर ले आएगी बंगा राजुन यह क्या कर रहे हो गरीबों के साथ कभी खिलवाड मत करना यह क्या पागलपन है यह पोस्ट का रोब, होकट का भाशन, काम नहीं आते सुनो तो जाओ यहांसे, गर जाओ आँख और दिमाग खोल कर फैसले करो बंगा राजु बंगा राजु ओए, तुम भी यहां आगई? अकल नहीं है क्या? क्या कर रहे थे? रो रही है, सब के सामने बेज़ती कर दियो उसकी जानकर नहीं किया, बस बात करते-करते थोड़ा घुसा आ गया मुझे तुम्हारी गलती की वज़े से रिष्टा बनने से पहले ही तूट जाएगा कैसे मनाओगे उसे? आप देखो रुक जाओ नागलक्ष्मी, जरा सुनो तो ये पूरा प्लान हमारी सरपंच जी का था हमारी ग्रेट सरपंच नागलक्ष्मी इनकी कोई गलती नहीं है, बलकि यहाँ पर गलती मेरी है मैंने अपने कागस घर पर रखे थे इनके इस छूटे से नाटक से हम दोनों की गलतियां सामने आ गई न्याए दिलाने का ये तरीका हमारी सरपंच ही सोच सकती है ये प्लान कब बनाया? सच मेर हम मेरा ही प्लान था इतनी खरे खोटी मैंने सुनाई लेकिन इन्होंने मुझे एक शब तक नहीं का साक्षा देवी हैं ये है तुम्हारा नागलक्ष्मी सच में तुमने मेरा जमीर जगा दिया अब इन सारे लोगों को उनकी जमीन के दस्तावेस दो ताकि इनको वो महसूस हो जो मुझे हुआ आग लगाने वाली है तो आओ नागलक्ष्मी चलिए सब आगे आजाईए अब हम सब मिलकर नागलक्ष्मी जी का जय जय कार करेंगे जाईए जाईए घर जाईए वीपर्स मिल गए ना जाईए अब शुक्रिया शुक्रिया अब देखना तेरे फॉलोवर्स कितने बढ़ते हैं बात करने में थोड़ा अकडू सा है पर दिल का बहुत अच्छा है आई लाइक हिम लाइक हिम मचली जाल में पस रही है मेडम मेडम सरपंच मेडम इतनी आप डिल सुष पर भरोसा मत करना आपकी उमरी क्या है आप सरपंच है कोई चुटी मोटी हैसी नहीं आप इधी बड़ी लिखी है महाग्यानी है आप यहां के राजा जैसी है मुझे सब पता है एक नंबर का आवारा है सबसे बड़ा चिछोड़ा है पर मैं उसे पसंद करती हूं अरे हां तुम यहां नीचे कैसे आ गई ऐसे आई रभू बात क्या है रभू जरा वहां देखिए उन दोनों को मिलाने की बजाया उन्हें दूर कर रहे हैं उन्हें इसी दोने वक्त उपर बुला लिजि इतने अलप समय में उसे बुलाना असंभव है तो फिर मुझे निचे बेच दीचिए ये भी असंभव है या तो उन्हें उपर बुला लिज या मुझे नीचे बेच दीचिए बस तो ही रास्ते हैं आपके पास दारम संकट में डाल दिया मैं तो क्या इंदर देव भी डड़ते हैं तुम से तुम तो वागे कमालो मेरी हरी बरी पेटी, महा मृत तुन जाय मंतर का जाब करवा लो कल तुम्हारे पिता की साथी वर्ष गांठ है जल्दी क्या है पंडिजी, किसी और दिन करवा लेंगे समझ क्यों ने रहे, यह आपके लिए अवर्षक है ठीक है पंडिजी, कल ही कर लेंगे पूजा, मैं सारी तयारिया कर लूँगी सही कहाना दादी? अरे? काफी दुनां से मुझे आपसे बात करने थी बेटिया, नाग लक्ष्मी के लिए मैंने कोवर ढूंडा है रहने दीजे पंडिजी, लड़का मैंने पहले ही देख लिया है बस सही वक्त का इंतजार है कल पूजा के बाद उससे ये बात करूँगा ठीक है, नमस्तर रमेश को सपने में किया उसका वादा याद है मेरे मरने के बाद भी अपनी जबान पर कायम है सुपर्ब चॉइस है, जो हमें चाहिए था वो सारे गुण है इस लड़की में शादी के बाद दुनों एक साथ कैसे लगेंगी जैसे हम लगते थे लेला मजनुकी जोड़ी देखा, उसका चेहरा पूनम के चांड जैसा खिल रहा है उसका सरल मन गुलाब की तरह महकता है सुन्दर्ता और साथगी का अनोखा संगम है ये निड़की विल्कुल तुमारी ही चाविए हाँ, सही कहाँ, ये हमारा सपना है और जरूर पूरा होगा, शादी के बाद तो हमारे पुटे के भाग खुल जाएंगे जाओ, पुझा खत्मोने से पहले उसे यहां ले आओ हाथो लेकर आता हूँ न मैठो बिटा एट्स या टेल्स, चल जल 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 दी बता टेल्स, टेल्स, हार गया स्मझी थिया हलो हलो, बंगा राचो मुझी तुमसे बात करनी थी, मिल सकते हो कहां हो तुम? हमारी नारियल के बगीचे में अचा ठीक, अभी आता हुआ भंगा राजो हुआ हुआ बोलो, क्या बात करनी थी? हुआ हुआ हिए, शिर्मा ग्यो रहे? हुआ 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 प्रज़ के लिमान के लिगग से लगड़ित के लिवगा लिवर क्यों एुश स्टिंट एक कैसी लेय लग हूप जांट किस लिवगे लिवगे लिव डिवगेगे लिव लिवगे के सुने हागा सुने मॉड़ हुई हुई अ। यह लड़ने आये हो या डांडिया खेलने आये हो नहीं दू एन वन का पावर देखें यह ल कर समयश समय अज़ने आये हो सुन्नी हो यह लुब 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 अजह सकत्पक्राभ सेक्षार्ण वेलाव यह लुब अब लुब यह लुब यह लुब मैं बविदस हाँ! आए लड़र आए है। जरणीं में आपनीं मंधानी एक्राइद करें। लोग.. पूर्णी पूर्णी प्री दिया… एई तरह बंगा राजू। यह क्या कर रहे हो। शांत हो जाओ है। यह आप शकून्जे racist पूजा के बिच विखन आपके पिताजी के लिए बहुत बड़ा संकट लाएगा यह गलत हुआ है पूजा में विखन डाल दिया दिमाग नहीं है यह पागलपन है यह बनाओती है पापा ऐसा कुछ नहीं है यह लेखे जाओ इसे ले जाओ जाओ कभी माफ ने करूंगी समझता क्या है खुद को यह चल भाग शारमानी चाहिए तुझे भाग दरसल बात यह है कि उसने मेरा अपमान किया इसलिए बंगा राजुने उससे सबक सिखाया उस दिन का बदला लेने वो आया था सुनो बेटा वो क्या है नाग लक्ष्मिय को मेरी फिक्र हो रही थी इसलिए उसने ऐसा किया तू दोस्त है इसलिए तुझे छोड़ दिया पर नाज उस मंडप में तेरा सर काट देता दीस लोग मिलकर एक आत्मी को नहीं मार पाए भगा कर लाए भी तो उसी यगजे के पास पूरे गाओं के सामने तमाशा बना दिया अच्छा कर मैं वहाँ नहीं होता तो सालों की बेहनत पर पानी फिर जाता उसका मरना क्यूं जरूरी है पता है ना अरे बताना मंदिर में छुपे खजाने के लिए ताइम पास के लिए उस भंगार राजु को मारने के लिए नहीं कहा है तुम लोगों को ये खेर लगता है क्या उस माइनिंग आफिसर को क्यों मरवाया था किसी वक्त आर्केलोजिकल डिपार्टमेंट को इन्फॉर्म करना होगा अन्बिलीवेबल सर उस ओफिसर ने बिल्कुल सही कहा ये कोई मामूली पथर नहीं है ये अद्भुच्चमतकारिक मणी है जो सालों से उस मंदिर में छुपा कर रखी हुई है उनकी रक्षा के लिए खास शक्ती काम कर रही है उन मणियों को हासल करने के लिए उस खास रक्षा कवच को हाटाना पड़ेगा वर ना तुम लो खून की उल्टिया करके वही पर मड़ जाओगे अब तू ही बता खाजाना पाने के लिए हमें क्या करना होगा बंगार राजु को मारना होगा उस बंगार राजु का वजूद मिटा दो बंगार राजु को मरना ही होगा इस सब में तुमारे पोटे की कोई गल्ती नहीं है इस दुश्मनी की शुरुवात मुझसे हुई थी, वजा तो तुम जानती ही हूँ तुम अपने आपको दोश्मत दो, सब किस्मत की बात है तुम्हें इस दरसे दुखी देखती हूँ, तुम उससे बरदाश्ट नहीं होता उन आत्माओं को और कितना कश्ट सहना पड़ेगा अतिशिक गरुन की आत्मा परमात्मा में विलीन हो जाएगी पूर्ण रूप से उनका अस्थित्व समाप्त हो जाएगा लेकिन उन्हें परम मुक्ष मिलने से पहले अपने अधूरे कर्मों का हिसाब पूरा करना होगा सुख और दुख दोनों भोगना होगा अभी बहुत सारे बड़े कारे करने हैं इने बस देखते जाओ शो बढ़ी उटे ना शे, क्या फालतू दोस्त है तुम लोग एक गेम नहीं जीच सकते हैं कितने दिनों से हमने पार्टी नहीं की थी आज जब पार्टी किये तो जम कर पीते हैं फुल नाइट क्या है सच है नागलिश मेने इसको कान के निच्चे बजाये था सोलाले सच है तुम लोग ये गेम से सन्याज ले दो अरे मेरे लिव रख रुको कि देखा तुने नागलिश मेने ऐसा जटका दिया है कि दिन में गडड़़़़़़़ पीरा है चार्टीस का जटका बोल निल पर लोल, किसकी बारी है? वह बचारा तो परेशानी में पी रहा है, उसे रोकना चाहिए था ना? में पी रहा है पिजारा यह सिर्मारी हो रहा है मेरा अरे बंगा राजू पता सब क्या बोल रहे हैं, नागलक्षमी ने तुम्हें सब के सामने थपड मारा अच्छा, नागलक्षमी ने मुझे थपड मारा यह वह बहुत उसे अपने करतूत्त नतीचा घुसे में सबसे मार पीट का रहा है और यह है इसके बेवकुफ दोस्त उसे रोकने की बजाया बड़ावा दे रहे हैं कि इतने सीरियस क्यों हो गए मैं तो छोड़ा सा मजा कर रहा था चलो आजा आजा जो मैंने गोद भार एकी लिष्ट बना दी है बोलता जा अलदी चार किलो दो किलो कर तीन किलो किसर आजा कर दे शास्ति इसकी आग्या नहीं देता शास्त रहा तुम्हारा राशनाल है ऐसा मामा समाज में आपकी थूथू हो रही है और आप यहां पर मेंड़ की तरह कूदे जा रहे हैं शरम नहीं आती आपके जगा मैं होता तो खून खूजा मेरी बुराई किसने की ए बताना मुझसे तो बोला नहीं जाएगा बता उसने का आप दिमाग से खाली हो खाली है कौन यह है कि मेरे तो कान से खून आ गया कि आप चिंपैंजी से से हूँ वैं चिंपैंजी से हूँ आपने भांजे के टुकडों पर पलते हो आपकी हिम्मत देए कि घर से बाहर निगल कर खुद कुछ कर सको थू है सी जिन्दगी पर लेकिन ऐसा कहा क्यों नाग लक्ष गुलाम लगता हूँ तुम मुझे सर पर बिठा कर रखते हूँ उसे बताना थे ना अरे आप गुलाम नहीं राजा है राजा लेकिन उस नक्चड़ी लड़की को तो मू तोर जवब देना है ना एक आइडिया दू क्या अभी गोद भराई की रस्म होने वाली है उसकी इसको एक पंच मार के जाना उसे बंच चूर चूर कर देना आप कुछ बोलोगे भी या बैठे रहोगे मू चाडा कर कोई कुछ जितनी इजदत नहीं कर रहा मेरी यह सर पंच बनी तो मैंने बदाई धी थी थी ना अज पूरा गाउं मेरे नाम की जा रहा है जब से मैं सर बैंच बनियों तब से बहुत बीजी रही हूं काहे की बीजी हो कुछ भी इन जोकर्स की मंडली के साथ घूमने का टाइम मिल जाता है लेकर मुझ से मिलने के टाइम पर बड़ी बीजी हो जाती हूं तुमने जोकर मुझे कहा आपकी बात नहीं कर रहा बलकि आग लगाने जोकर होगी मुझे नहीं कहा तू सेल्फी ले गली का कुत्ता समझ के तूर भागते मेरी कोई हैसियत ही नहीं है ऐसा घोर अपमान दिल अंदर से रोने लगता है इसे नहीं करना चाहिए मन करता है कि मर जाओ ऐसी बाते क्यों कर रहे हो दो दिन पहले ही आ जाएंगे आम ल आग लक्षमी को समझाईए दरसल बंगा राजुने उन गुंडों से मेरी वज़े से ही दुश्मनी बोल ली थी बेटा पूजा वाले दिन मंदिर में वो उसी का बदला लेने आये थे उसका इस सबसे कोई लेना देना नहीं वो बेचारा तो मेरी मदद कर रहा था और इस म तुमने तो कमाल ही कर दिया सर्पन जी का स्वागत है इसके क्या जब्राइब तुम जो पधारी हो सर्पन चवारों के लिए हूं परिवार के लिए नहीं देख रही हो नेताओं से दो कदम आगी है देख रही हूं उस दिन मंदिर में दुश्मनी पर लेक्चर दिया था आज ये घर पर आगी ये लड़की नहीं आफ़त है ये सला उसन थपड़ को याद करके शराब पिये जा रहा था और आज तारीफों के पूल बांद रहा है अगर नागलक्ष में गुरू है तो हमारा भाई गुश्मनी आगे क्या होगा सौरी हाँ दरसाल थांक्स कहना था थांक्स किसलिए उस दिन पापा की हेल्प की थी ना उसके लिए थांक्यू समझा नहीं कुछ याद है ना उस दिन अंकल की तरफ से गुंडों की धुलाई की थी इसलिए आज बिल्ली बन के आई दागलक्ष्मी अंदर आओ बंगाराज मैं अंदर जाओ इतना प्यार यह पटेगी नहीं न पटे नहीं दूंगा चल्ट हाँ कि अधिए पिए पिए अधिए पिए शॉक लगा क्या शॉक तो उसे लगेगा अच्छा हुआ दूनों थोड़ा करीब आने लगे हैं आखेर पोता किसका है अरे सुनों कुछ पहना था अरे एक मिनुट रूप कुछ बात पता नहीं है अरे अंकल हात उपर करो अरे यह खर है कि यूकरेंद रशीय का बॉडर है भार इता बड़ा काड़न है वाँ जा के सिला है अगर कोई धांकी बात है तो जल्दी बखो सरपेंच का टाइम बेस्ट मत करो इतनी हिंट दिराओ लेकिन समझ नहीं रही मुद्य प्याता हूं ध्यान से सुनों लड़कियों को जहासा देना उसके बाए हाथ का खेल है क्रीज पे वो एक दूर नहीं लेता सीधा च जाओंगी एक पंजा मारा ना सारी आशे के बूल जाएगा यह जो श्टना मत होने देना अल्द बेस्ट मेरा आशिरवार लोगी अच्छा रहने दो इतना भी बुड़ा नहीं हूँ नागलक्ष्मी कहा है हमारा वेजू बावरा हो गया है क्या अदा है इसके नागलक्ष्मी तु मेरे घर की लक्ष्मी बनेगी हाई बंगा राजू हाई काफी अच्छी लग रही हो तुम भी इतनी अच्छी देख सकती हो सच में हैं सगें आज फ्री हो क्या तुम इलके बास क्या काम है ये तो फ्री है तेरी तुम ने ने मुझे बहुत काम है हां ओके ओके मैं चलता हूं बाई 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 ए क्या सब फोन में लगे पड़े हो इतरा हो क्या बाद है दीदी मेरे साथ गेम खिलना चाओगे कौनसी जेम दीदी लुका चुपे चोर पुलिस लुका चुपे और चोर पुलिस मतलब मैं पकड़ूं वो चुपे वो पकड़े मैं चुपूं और फिर नागलक्षमी लुका चुपे और चूर पुलिस न ये तुमें बच्वन में बहुत खेलता था देख रही हो यही चि तुम्हें गेम खेलनी है या इन पर लाइन मारनी है यह तीन आउट होगे और तुम भी आउट होगे यह सबको आउट कर देगा वाल तुम आउट पान हाथ में हाथ दाल दिया हम दों ही बचा है इसाव जल्दी आज़ो आज़ो ही यहां हो तुमने कैसे किया था अईसे और मैंने अज़े पर आया अई हुआ रहे बंगा रहा रहे दंद इस पर राया अधिस को कर रहे हो गलती से मिस्टेक हो गई ना आजाजा आजा आजाज बच्चा फुल फोकस है, तुम उदर फोकस करो, लाता हो, तुम कांटिमी करो, अकडबकड बंबे बो, असी नब बे पूरे सो, राशन, जाओ राशन छुप जाओ, यह पूरा मैदान क्लियर कर रहा है, फिर अपनी फिल्डिंग लगाएगा, अकडबकड बंबे बो, असी न नबबे पूरे सो, बंगा राजु चुप राएए, बंगा राजु चुप राहा है, अकडबकड बंबे बो, असी नबबे पूरे सो, नाग लक्ष्मी, नाग लक्ष्मी जाओ चुप अधि, हम यारे, तो हमें फिल्म देखने को मिलेगी, त्च वर्वाईगा मुज इन अगलक्षमी वह नहीं इस दर यहां यहां जो चुप जाओ मेरे आपाओ यहां पाओ नाइट नाइटी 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 नाइन हंड्रेट रेडिया नाइट यहां गुप हुआ को देखना कहीं बाहर तो नहीं है जाओ देखो ना अरे यहीं पर देखो आ रहा है क्या यहीं आ रहा है देख रहा है क्या तुम्हे हाँ वो बाहर है तुम शाद रहा हूँ ब्रभी आ उट तुमने कहा बाहर है मोटू बड़ा तेज है ओ ओके उस सरफ चिपते हूँ जाओ मोटू की तुम आउच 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 से क्या कर रहे हो रिंग को देख रहा है वहाँ जा कि देखो ओ आच आच ठीक रहे सौरे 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 आइटिया उट बंगा राजू यहां बहुत जगा है यहां आकर छुप जाओ जगा कहा है? दोनों के लिए काफी जगा है छुप जाएंगे नहीं ढूड़ताएगा कहीं नियतना डग्मखाचा है अरे डग्मखाने दे मामा लपकते बंगा राजू यहां बंगा राजू अकर अम्मा रम्मा अंतस एपो बुट्ट्टू गांगुलाम दूरम लो चेही पेड़ते रियाक्शन आएगे उड़तादी बंगा राजू जा किसे पले दर्वाजे के कुट्टी लागा थे श्यस कदेना विले जाके दर्वाजे की बंगा देगा उसके बाद करे का तुम तो जानती हो अंधर से दर्वाजा बंग करते है नियत में खूटा है इसकी कोशिश करके देखे नाग लक्षमी क्या है बता चलेगा मियाव किया करे हो चपल devast 화den पहले कमर में हाथ ड़लेगा फिर प्र चिम्टी काटेगा फिर नाग लक्षमी का गुस्सा जॉआना मुखी की तरह फटेगा उसके बाद ये प्यारी बाते है ये गहरा प्यार शादी के सपने, बच्चे, बच्चे सब खतम हो जाएगा, सपने किये कराएं पर पाने कर जाएगा, दबोच ले, दबोच ले, आने दो उसे, शुक्र, ये सबग हुमर भर याद रखेगा, नाकलक्षमी, इसकर के अतिथी हो तुम, और पता है न, अतिथी देवो भवा, मेरी महमान ये गेम हार जाए उससे पहले, मैं खुद ये गेम हार जाओंगा, खुद को ही मैं आउट करतूंगा, ठीक है न, हर्या आउट, अब मैं बाहर जा रहा हूँ, हम् बंगार जुआओ, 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 बंगार जुआ मंगार राजु की मौत ता हवान है कोपं स्वाइम विरासिनवादी उसके मृत्यों का रास्ता सोच लिया है सही मौर्थ का इंतजार है मुझे सही मौरत की जरूरत नहीं बस एक सही मौक्य की जरूरत है मार तुणका उसे आने वाले चार दिनों के अंदर उस बंगार राजु की कहानी हमेशा के लिए खा आदी तुम बंगार राजु को मानने वाले हो तो तुने सब सुन लिया सब कुछ जाके उसे बताएगा हाँ बिल्कुल बताऊँगा 生च हो यह प्यूख़ जाके नाय करें सबस्क्राजर 술र्ण लिए तुम कि तो मेंने ल abdomen पिताजे मैं पचीस सालों से एक एक दिन प्रतिशूत की आग में जल रहा हूँ या तो तो उसका शिकार करना या उसे मिरे लिए छोड़ देना ना हमारे पास वक्त है ना ही कलती करने की कोई कुझाई आज अजी आई पर दिल नहीं ले ते नमस्कार अंकल नमस्कार कैसे हैं आप आप अच्छा हूँ रास्ते में कोई तक्लीब तो रहे हैं कोई खास दी यह नए क्टर को और यह हमारे ब्रह्मों के सम्धी हैं कितने बाद के बाद मिले हैं अब टाइम मिला हम ज़रा बिजी थे जाए अंदर बैठिए आई आई अंदर चलते हैं तुम इतना गुस्सा में क्यों हो क्या हुआ गुस्सा नहीं तो क्या इनसे प्यार से बात करू यह क्या कह रही है कोई ऐसे बात करता है क्या बार बार इनकी शकलना देखनी पड़े इसलिए बहुत पहले ही इस घर में आ गए आप अंदर चलिए नहीं अब इस लड़की को क्या हो गया मुझे भी समझ में नहीं आ रहा बीटा अखिर बात क्या है आपने मेरी शादी ही क्यों करवाई मेरी खुशी के लिए या फिर इनके घर में नौकरानी का काम करने के लिए ऐसा क्या किया इनों ने ये पूछो क्या नहीं किया मेरी हर एक चीज से ने प्रॉब्लम है सुभर देर से उठों पती को नाम से बुलाओं कभी टीशिट पहन लूँ रात को नाइटी पहनूँ खाना बनाने में देर हो जाए या फिर खाने में नमक ज्यादा गिर जाए जो करूँ वो प्रॉब्लम जैसे कि मैं एक इनसान नहीं मशीन हूँ ये शादी गले का फंदा बन चुकी है ऐसा लगता है घर में नहीं किसी जेल में रहती हूँ लाता धीरे बोलो वो सुन लेंगे सुनने दोने समझ गया ना शादी करके इतनी टेंशन में जीना उससे अचा कारे रह के आश करो सही का क्या जब देखो दाथ दिखाता रहता है साफ सफाई रखने के लिए बड़ों से कैसे बात करते हैं इसलिए या खाना बनाने के लिए बच्पन से लेकर आज तक तुम्हारे मम्मी पापा ने तुम्हें कितनी बात टोका होगा कभी तुमने उनकी बात का बुरा माना ये तुम पर होता है कि तुम उसे किस तरह से लेती हो तुम्हारे सास ससुरने भी तुम्हारी हरकतों पर तुम्हें बेटी समझकर टोका होगा ये सोचकर भी टोका होगा कि इस बात को लेकर तुम्हारे पती से कोई अन बनना हो जाए इन बातों के पीछे चिवेन के प्रेम को देखो इस तरह गुसे में रिष्टे नहीं तोड़े जाते अंकल आंटी, यहां आईए न, प्लीज देखी, यह नया जनरेशन है तो आप भी वक्त के साथ बदलिए एक लड़की अपना घर छोड़कर बड़ी उमीद के साथ एक घर में जाती है और वहां आपको अपने माबाब समान समझती है जिस सरह से वो आपके संसार में बस गई है आप भी अपने मन से उसे बीटी का दरजा दे कोई भी इंसान अपनी आदते इतनी जल्दी नहीं बदल सकता ये जैसी है वैसी इसे अपनाने की कुशिश कीजिए आप भी खुश रहेंगे और ये भी सुखी रहेगी देखिए एक बात समझना बहुत जरूरी है अंकल एक उमर के पड़ाव के बाद जब हाथ पर चलना बंद हो जाएंगे न तो आपकी मदद करने के लिए आपके पड़ोसी ये आपके रिष्टेदार नहीं आने वाले है बलकि उस वक्त कौन साथ होगा उस वक्त आपकी बहु साथ होगी और इसके माबाब साथ होगे और यही सच्चाई है अलग रेने से हल नहीं निकलता सब के साथ रेने में ही सुख है वादा करो, खुच से वादा करो पिगड़े हुए रिष्टों में फिर से मिठास खोलोगी यह क्या? बिठाब सॉरी पापा क्या रहे? इनका मेलोड्रमा अब तक चल रहा है? अरे? इसलिए बुला, अगर शांती से जीना आना तो शादी के जंजट से दूर रहे इतनी जल्दे तो गिर्गिट भी अपना रंग नहीं बदलता किस सोच में डूबे हो? कोई परेशानी है कैसा होता है ना इनसान? जिन्दा रहते हुए जीवन का मुल्य नहीं समझ पाता मरने के बाद समझ में आता है मैं समझता हूँ मुझसे पूछो प्रेम और रिष्टों से बढ़कर कुछ नहीं होता है ना अपनों के साथ रह पाया ना अपने पूते को प्यार दे पाया बड़ा मकान तो मनाया लेकिन धर नहीं बना पाया छोटी-छोटी बेमतलबी बातों पर कितना कलिश मचाते हैं ये लोग जीवन है तब तक प्रेम है मरने के बाद तो बस फोटो में ही रह जाते हैं बंगार राजे को जगडालू समझती थी लेकिन वो रिष्टों को इतना समझता है ये देखकर मन में उसके लिए रिस्पेक्ट बढ़ गई सच कहूं तो मैं भी यही समझती थी अपने बरताफ पर मेहाच शर्मिंदा हो उसने मेरी लाइफ बढ़ल दी तुम दोनों भी धोका खा गई अंदर राम बनके रिष्टों पर लेक्चर देता है बाहर शाम बनके शादी को फालतू बताता है अरे इंसान है अगर सच में तेरे पापा ने उस गधे को अच्छा लड़का कहा है तो तेरे पापा से बड़ा गधा कोई नहीं है कर ले जो करना है मेरे कैलकुलेशन के हिसाब से उस दिन वो बंध कमरे में तेरे सब गई सकता था तो फिर ऐसे ठरकी लड़के ने इतने बड़े गोल्डेन चांस को छोड़ा के से मारने से पहले सोचूंगी नहीं तो क्यों उसके लिए तुम मेरे रामनाम सप्या करेगी सोरी अन्सोरी ठीक एकल उससे मिलो और मिलके उससे ये कहो कि मुझसे मिलने के लिए तुम मेरे आम के बगीचे में आजाओ चुप के से और ये भी कहना कि वहाँ तुम दोनों बिल्कुल अकेले होंगे बहुरे की तरा उड़ता हो आएगा अगर तुम्हारे साथ उसने कोई गंदी हरकत नहीं की तो ना सिर्फ मैं तुमसे हमेशा के लिए हार माननूंगा बलकि तुम्हारा कन्यादान करके होने वाले दूले के पैर अपने हाथों से धूंगा ठीक है आपके मेरे बीच बैट लगाते है अगर कोई बतम इसी की तो मैं खुद उससे सबक सिखाऊंगी और मैं आपसे आकर माफी माघूंगी उसी बक पर उसने जेंटिलमेन के तरह बीहेव किया ना तो आप उससे माफी माघाइगे उस लोफर हावाला है हां माफिनूंगा पक्का ना मेरे हारने का सवाल ही नहीं है पर मांपिन लेकिन सुनो हम ज्यादा ओर एक्टिंग मत करना है वरना उसे शक हो जाएगा रामा कॉम्पेटिशन में बहुत एवाड जी चकी हूँ देखते जाए देखते हैं बंगा राजू हाँ यह रोज रोज क्यों करंट मारे जा रही है अब कौन सा कांट किया थोड़ा पेट्रोल छिड़का है प्यार की चिंगारी नफरत में बदलेगी बस अब बारिश ना जाए मनोस अगर एतराज ना हो तो कल हम आम के बगीचे में मिल सकते हैं आम के बगीचे में कौन कौन जा रहा है कोई भी नहीं तुम मैं और बस तन हाई मतलब तुम मैं और कोई नहीं आओगे ना हाँ कल सुभा साड़े नौ बजे शार्प आम के बगीचे में फेक्स ओके प्लैन कामियाब हो रहा है अरे पापरे बाउली होगे यह तो आम के बगीचे में मिल रही है वो भी अकेले में कुछे कुछे रिकमा पापा आपकी प्रॉब्लम समझ गया अटेंशन मत लीजे मैं हूँ ना मेरा राजा बेटा सूपर डूपर ए बंगा राजू यहां क्या कर रहा है क्यों नहीं आसकता तुम भी तो आए हो तो हम बोर हो रहे थे तो यहां टनलने आ गया वही वही मैं भी बोर हो रहा था तो खेलने आ गया अहां इधर आओ एक गेम खेलते हैं कौन सा गेम रानिंग रेस वो कटा पेड़ दिख रहा है जो भी उसे पहले हाथ लगाएगा वो मेनर होगा ओके बड़ोगे ना शुरू करें तो फिर तीन के काउंट पर वान टू थ्री गो वह जड़ने खिर एक प्रू़ दो लाएगा है कि अजड़ मुरू कि अज़ने तो घ्री जड़ने खिरी इवा है याँ जिनौ एंगारःजू जिनौ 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 जुना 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 यह अपना ही बच्चा है नंदी बंगार राजू चिनन तो ठीक है न चोड़ तो नहीं आई यह ठीक हूँ यह ठीक है इसे कुछ भी नहीं हुआ चिन्दा मत करो ठीक हूँ और कितनी दिर तक सोता रहेगा उठाओ ना इसे अरे सोने दो ना बिजारे को अबे तक नहीं उठाओ कैसे हो बेटा हैपी बर्दे हाई पापा रामो तांक यू पापा आपने मुझे विश्कर लिया गिफ्ट भी कुरियर से आता ही हुआ मैं टाइम पे ना लूंगा आपकोस तुक्त आपकोस अजय हुआ अजय हो ठीक है तुक्त आपकोस टांकोस और इस अपर देर शंग, जो को ना झापकोस यह भूण कि अगया नौकर से कहो नहाने के लिए पानी गरम करें दादी गालियां देंगे अगर तुम्हारे बद्धे पत्वे कमी रह गई तो कितना जूर बोल रही है कब दाली दे इने जानवर को नहला रहा है क्या माफ कीजिए घलती होती है मैं नहला आती हूं पानी डालों देखो तो कितने प्यार से इसका सिर्ध हो रही है नहाने के बाद पूजा करने आ जाना पूजा करने लेकिन क्यों मैं कह रही हूं इससे लिए ठीक है आर्तीलों आर्तीलों यह आज खास तुम्हारे लिए बनाया है खाओ प्रसाद खालो फिर हमें मंदर जाना है मंदर जाना है उसकी क्या जरूरत है मैंने कहा ना जाना है जैसा तम कहो पिसकी यह आदर डालो देखते हैं हलो हलो बिटा है पापा टाइम पे उठा टाइम पे खाया टाइम पे सो जाओंगा असली हो गई अब फोन की दूटी हो गई हो तो हस्पिटल की दूटी कर लीजिए पापा पापा से कोई ऐसे बात करता है बच्पन में यह सारी चिठिया लिखे थी पर मैं उन्हें कभी पोस्ट नहीं कर पाया पता है उनकी और मेरी दुनिया बहुत अलग है अमेरिका जाओंगा तो भी उनके पास मेरी लिए वक्त नहीं होगा और यहां पर वो आएंगे नहीं मुझे वो बहुत प्यार करते है पर पता नहीं क्यों जाहर नहीं करते और जितना वक्त वो मुझे दे रहे ना उतना मेरी लिए काफी नहीं है तो मैं उनसे कुछ एक्सपेक्ट ही नहीं करता क्योंकि इससे कुछ फायदा नहीं होगा इस रिष्टे की डूर और कम्जूर ना हो जाए, इसलिए मैं बेमनी सही लेकिन उनसे बात कर लेता हूँ. सच कहूं तो लाइफ में खुशी जैसे कोई चीज रही नहीं है. अपना दुख छुपाने के लिए हर चीज में खुशी ढूनने की कोशिश करता हूँ. पर अंदर से मैं कितना अकिला हूँ, ये तो मैं ही चानता हूँ. अरे आ गई पेटा, कैसा रहा फंक्षन? बहुत मजाए. आओ, खाना खालो. आओ, आओ. अभी आई, एक मिनेट. फोन देखो. बंगार राजू. उठाओ. अलो अंकल? हाँ, बोलो बेटा. एक जरूरी बात करनी है. क्या हुआ? ये बात मैंने अभी तक नागलक्ष्मी को नहीं बताई है. सोचा पहले आपसे बात कर लूँ. मुझे उससे प्यार हो गया है. अगर आपको एतराज ना हो, तो मैं उससे शादी करना चाहता हूँ. मैं नहीं जानता कि आप मेरे बारे में क्या सूचते हो, पर मैं आपसे एक वादा करता हूँ. जितनी इज़त मैं अपने माता-पिता की और अपनी दादी की करता हूँ, उतनी ही इज़त मैं आपकी बेटी की भी करूँगा. अपनी बेटी का हाथ मेरे हाथ में दे दीशे. कि मैं थोड़ी देर में तुम्हें फोन करता हूं अहां ठीक है अंकल कट करो क्या जवाब दू बेटा आप इससे अच्छा हम सफ़र मेरे लिए धून पाएंगे क्या हाथ मूँ धोले खाना ठंडा हो रहा है आज़ा ठीक है तुम दोनों को एक दूसरे से प्यार हो गया है मेरी तो समझ में नहीं आता तुम्हारे पापा से बात करता हूं ठीक हो ना रामू हमारे बच्चों को एक दूसरे से प्यार हो गया है तो फिर सोचना क्या है, शादी करवा दो तुनों की पंदरा तारिक का मुहुर्त है शादी की तैयारियां करनी होगी तुम्हें वाट, नेक्स मन्त फिफ्टींद को वो कहते है ना चटमंगनी और पट ब्या जल्दी से टिकेट बुक करवा दो अरे तुम्हारे पापा भी अजीब है शादी के लिए अपॉइंट्मेंट नहीं दी और कहा कि हनीमून के लिए वहाँ भेज देना वो क्या है ना वो पापा बाद में है पहले वो कार्डियोलोजिस्ट है ऑपरेशन्स बहुत इंपॉर्टन्ट होता है शादी का क्या हो जाएगी हम यूएस जाकर आशिरवाद ले लेंगे ना एक ही बात है ये भी ठीक है ये सही कहला है अगर में जिन्दा होती तो आज ये शादी बड़ी धूम धाम से करवाती तो अब भी क्या विगड़ा है तुम लेडीज में इंजॉय करो मैं आद्मियों में शामिल हो जाता हूँ दोनों मिलकर धमाल बचाएंगे चलो अखिर कार बंगार राजू के शादी से लोग कितने खुश है दूसरी तरफ इनके बेटियां शादी रुकवानी के लिए हर तिकडम लगा रही है इनके बेटियां ये शादी नहीं हो सकती अब वो ब्लेसिंग होता है वही तो बोला मेरे चलो काम चला लेंगे थैंक्यू आजयो और इने खाना भी ठूस ठूस के खिलाना अपना सारा ब कैसे हो अरे आओ बेटा कैसे हो मैं ठीक हुआ आप कैसी हैं तो कैसा है ये इंविटेशन कार्ड है आप सबको आना है हाँ ज़रू रहेंगे और वाई सब ठीक हाँ अब सुन हमने दोस्तों के लिए बैसलर पार्टी रखिया और तुझे आना ही पड़ेगा याद रख शादी होने तक तुझे मेरे साथ ही रहना है ठीक है ना बिल्कुल रहूंगा ठीक है चल फिर चलता है बाइग क्या देख रहे हैं आप कुटों पर गौर करो कुछ बेचैन से हो रहे हैं बेचैन तो मैं हो गया हूं उसकी शादी की खबर सुनके और आप कुटों की हरकतों पर रिसरच करते बैठे हैं कब खात्म करेंगे उससे उसकी मदद कर रहा है कोई कोई अन देखी शक्ति उसके पीछे है ऐसा कुछ नहीं है वहम हो रहा है आपको विश्वास नहीं हो रहा ना वो आ चुका है बंगार राजू की आत्मा यहीं है अब मिलेगा तिल को सुकून 26 साल से मुझे जिस दिन का इंतजार था आखिर आज वो दिन ना ही कया यह आप क्या कह रहा है पिताजी सत्य है एक ऐसा सत्य जिस पर किसी को यकीन नहीं हर 24 साल में एक पार शिवरात्री के दिन रुद्राभिशेक करने के लिए यमलोक से एक आत्मा मृत्य लोक पर आती है उस आत्मा में इंदर देव की महिमा यमराज का रौद्रा और शिव की शक्ति होती है इस बार वो आत्मा कोई और नहीं बलकि भंगार राजू की आत्मा है सत्य है मैं स्वैम साक्षी हूँ अपनी आखों से उस आत्मा को देखा है उस दिन मैं मौत के चंगुल से बागल बागल पचा था और तभी मैंने प्रतिज्या की कि उसकी आखों के सामने उसके पूरे कुन्वे को भस्म कर दूँगा अगर मैंने अपनी प्रतिज्या पूरी नहीं की तो रुद्राक्ष के साथ प्राण भी त्याब दूँगा देखना चाहोगे उसकी आत्मा को अगर साथ अगर साथ अगर साथ कर दो कर दो मैंने वार झाल झाल अब क्या करना है पिताजी उसके पोते को मारना है जब आत्मा उसके भीतर नहों उसे सिर्फ मारना नहीं है भलके तरपा तरपा के मारना है जाओ उसे ढूंड निकालो वो आचरा जश्न मननाने आएगा ये उसका आखरी जश्न होगा झाल आखरी जिस्टी जोचे जवीं हो जय उसे आखरी ज़ीं हो इससे अठेगे प् montrer पासे भीतर नहीं हो आखरी धावगें का उस्टी उसकंटी जुका दू बाडि लोपलू ना पेद्ध बंगार राजु आत्मा अब क्या करें इसे कैसे मारना है मैं जानता हूँ किसने भेजाए तुझे किसने भेजाए तुझे क्यूं मारना चाहता है क्यूं मारना चाहता है बोल किसने भेजाए बोल बोलना उठना कुछ तो घर बढ़े यहां मेरे पोते को कोई क्यों मानना चाहता है अब बस एक अंतिम युद्ध बजा है ओम नमाशिवाय जल्दी आना इसको कैसे बताओं के इसके पोते को कोई मानना चाहता है खांगा बरा जाएगी जाय काली इसके अंदर जो चेन है वो अभी मंत्रित है इससे उसके तादा की आत्मा उसमें प्रवेश नहीं करेगी जाओ क्या बात है स्वागत करने पूरा गाउं खड़ा है देखो दुलन आ गई बैठो बैठो बेटा तुम क्यों खड़े हो रहे हो कल इसकी मूँ दिखाई की रसम है अब सब को आना होगा हमारे जमारे में शादी के बाद ही दुला दुलन को देख पाता था और फैसें दादी तू होगी यह यह लो बेटा आव हैं अधि यह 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 युट्स यह यह यहीं ग्राज यूश्च्ट कि यह क्या है कुछ स्पेशल है क्या मुझे दो बाद में खोल लेना इसे अब पूजा में बैठना है कि शाह कि कल बंगार राजू के विवा का दिन है मोत केवरे सोरे मघंगा राजू Nh resistogy मंदिर पहूंचो हम सब भी वहीं जा रहे हैं आप इतनी जल्दी जा रहे अरे जल्दी तुम्हे hack Gucci अधियर अजना अले आदि इससे लेकर जलदी आ झाल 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 बाई, जैसे हमने प्लैन किया था, सब वैसे ही चल रहा है लाश को समंदर में फेक दो मेरी बेटी बंगाराजू के प्यार के जाल में फस गई है उससे ऐसी मौत मारूँगा कि देखकर मौत भी काप जाएगी आई, शादी की बाद छेड़ते ही अगर उसे मारा तो लोगों को शक होगा शादी के लिए हाँ कहतो, मंडप में पहुचने से पहले उसे खत्म कर देंगे और किसी को हम पर शक भी नहीं होगा जब तक बंगार राजू के पोते को नहीं मारेंगे, हम आगे कुछ भी नहीं कर पाएंगे बंगार राजू बंगार राजू उसे जिन्दा मत छोड़ना आप फिकर मत करो, ये काम मैं करूँगा तू तो रहने ही दे मनहूस बकरे को हलाल करने के लिए मैं खुद ले आया, फिर भी तू कुछ नहीं उखाड पाया लड़की से फोन करवाकर उसे नारियल के बगीचे में बुलवाया तो तुझे मारते हुए वो मंदिर तक ले आया, तू क्या भी आरेगा उसे उसे अपने हाथों से मारूँगा तो रमीश है ये तो आस्तीन का साहा निकला भाई, इस बार बच के जाने न पाए जोग करना है जल्दी करो वो बंगार राजु की आत्मा इस धर्टी पर कप किया चुके पता है तुमें, जो नरक मेरे परिवार को दिखाया वो नरक मैं उसे भी दिखाऊंगा मुझे चैन तभी मिलेगा जब उसके सामने उसके पोते को मरता हुआ देखूंगा जिस वक्त उसके पोते को मारोगे उसी वक्त उसके दादा की आत्मा भी नष्ट हो जाएगी क्या क्या रही है उसे मार के फिर जीवन से भले ही मोक्ष क्यों न लेलू भगवान ने मुझे हर वक्त इसी लिए बचाया ताकि एक दिन उसका वद कर सको तुम्हारी बेटी का विवाह मेरे बेटे से होगा ख़जाना तुम्हारा होगा बतला मेरा होगा मेरे कहने पर आदी बंगा राजु को शिव मंदर लेकर आ रहा है जाओ जाकर बचाओ उसे आज मे अएरह थुम्हार कर अेस अाओ bीडि़ आदी़ करां विए कि पिराओ सी आजना पाराि सी ब 처 epic कर早 सुा कि ये अंगोठी अभी मंत्रित है शादी में बंगार राजु को ये पहना देना दादा की आत्मा उसमें प्रवेश नहीं कर पाएगी अपनी बेटी को कहना उसे पहनाने को जिससे हम पर भी कोई शक नहीं करेगा वेश पुझा उसे खाड़ घाड़ी तमाशा मांते उसकी मदद करो आपने चेंब आ पटाड़ी एदो क्ने पुझे भूगे रोज मंदिर हाती थी पहले मेरे पती की जान लेकर मुझे घ्रत बेसे नहीं कर रहे हैं साहरा कर दिया, मुझे दुखी करके भी तुम्हें चैन में ही मिला, इसलिए आज मेरे पोटे की जान के पीछे पड़ गए क्या तुम्हें मेरी दुख भरी पुकर सुनाई नहीं दे रहे हैं? मर उसे, मर जाएगा ये चाह चुपा थड़ रहा तुम्हें कुछ करना होगा उसे बचाना होगा वरना तुस्से विश्वास उड़ जाएगा नहीं लुक जाओ पुद्र, वाण नुदली रहा छोनाइं एकड़ भुद्र, राज़, बैपेंट्व कर दो रा, बैपेंट्व रा, पैपेंट्व कर दो घु digit रा, बत्व रॉरा, पीफू बैपे जोड़, पूडा, पीफ्य 좋은 रो, पी- Imperत, रो, भॉड्य, रो, ने法, भॉड, बाक्व, फिन नishment जेदर वाणि मत्तातनी चम्पण कादरा नू रे, चिन्न पिल्लोड रा, ये जेदर रे रा, रा, कपड़ रा रे, उधिले रा, चच्छिपो थड़ रा मेरा बेटा आ गया राबू मेरा बेटा आ गया राबू तार strang Dáक क्पड़ राबू प्सार रा क्पड़ रा, रा, रा फिर भाष्ट कि और आप चुश कर देवा है हुँआ कर दो जोड़ो, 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 बंग्या अर्राज उन्रा, इक्केड है वन्नान्रा? यह बाणानोमनी चंप पर्याड़ो, जूप पर्याड़ो, जूप यह अदे इस टोड़ो, यह है, झयाद्प पंग्यारो, जूप यह बंक्यारो तैesque है, ने भी से अिन्रा, टैट्विस मोण्ने देख क्सेट मोणने अर्रा, जोаноर्योो लिए। झाल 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 बंगा राजो यह यह ना कोड़कने प्रेंडेरी देपदी सेडराक रो यह कोड़को प्रेंडेराक रोड़कोड़को व्रोड़को गोड़को रोड़को अच्छोन! एप अबंड़ा, इसते तरी शाथी पर पहर दो, नुचल ! बगो! बगो! मार कमीने को! मार इजे! मार इजे! तुझे मारने की हिंबत की इसने? मार क्या? अब मार क्युक्ति कंग Cordelia मे करेंच dim. क्या करना की दूआ मिससी करेंच? थल्सक्राइच टारे? रिवह ह悼ा रे यह वापरे अरे यह क्या ने कुछ यह पूMIN आपांच? सब्सक्राइब राजू, यह दुक्राइब नहीं है बहुत हो गया तेरा ट्रावा है मेरे मानवण जोल गश्तार रहा मेरो चंपैसन चंपैसन मेरे नौदर रहु मेरे बेटे को मारने की साजिश्की तुने तुरस पुम्सससे को country a आश्ची खुड़िये मच genre पुझे प्रौसरे मारन मारे । भॉच्षु मारना चाहा दा ये भॉच्वीनाν टर्माइब क्य mesh हो भी तैरी आपक्या कЕ्या करों पॉच्चे कालेगी थ इसा हना दुप्यो नागु पापा, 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 बंगा राजू, पापा कर यह हल का है? हुघ plataform 선생님 है हुघ है है गजने समय हो यहाओ सब्लों सर्लों आप आप इसौनित अहडन मेरी बात्वीड मुझे सलीकша सी कर दो अज कर दो आप हैस आ हड्याओ वहएं मैं बिल्कवु दुस बंग अजय का? दादी मा? क्या ये सच में आप ही है? अब मुझे ऐसे कैसे छोड़ कर चली गई? पताए कितना रोया धा मैं। फिर से मत चले जाना। यहां मेरे साथ ही रही है। पिटा, कौन कहां रहेगा, उसका फैसला इनके हाथ में है। जो इस संसार में आया है, उसे जाना भी होगा। पापा, बोलो, लाइफ में फरस्ट है मा को इतने करीब से समझा। दिल से देखा आपको। एक अलगी हिम्मत पैदा हो गई है मुझ में। अब यही हिम्मत तुम्हे अपने बेटे में पैदा करनी होगी। बच्पन में तो तू इसे छोड़के चला गया, लेगन अब इसे छोड़कर कभी मच जाना। हमारे जाने का वक्त हो चुका है। अब आज के बाद, ना हम तुमें देख पाएंगे, ना तुम हमें देख पाओगे। तुम सब अपना खयाल रखना। हमारी प्रथा बनाए रखना। जैसे मैंने इस गाउं और इस मंदिल की सुरक्षा किये। वैसे ही मेरे जाने के बाद, मेरा पोता बंगा राजू इस गाउं का दायत्व ने भाएगा। लोगों की खुशियों का खैल रखेगा। जिस प्यार से लोग इस बंगा राजू को याद करते हैं, वादा करो वही इज़त तुम भी कमाऊगे। रिष्टे हमें शाज़ों दुल से निभाते हैं, ऐसे रिष्टे जिन्दा मरके भी रह जाते हैं। जीवन का है रही दसूर। अपरे अपनों से उते नहीं। झाल